Hi, my name is Rohit and welcome to my channel Speak Well Darbhanga. Today I'm going to talk about the difference between advocate, lawyer and barrister. बहुत सारे लोगों को और स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन होती है कि हम advocate और लॉयर या फिर बैरिस्टर किसे कहते हैं, ठीक है। अगर आपको भी कोई कंफ्यूजन है तो मेरी वीडियो को अंत तक देखें, आपकी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं advocate की। advocate किसे कहते हैं? So one who has the licence to practice in the court और रिप्रेजेंट his client. ऐसा कोई भी व्यक्ति जिसके पास लाइसेंस हो कोर्ट में प्रैक्टिस करने का और वो अपने क्लाइंट को रिप्रेजेंट कर सकता है, केस लड़ सकता है, उसे हम advocate कहते हैं। आपने बहुत सारा नेम प्लेट्स देखा होगा, like advocate Amit Mahaseth, advocate M Kumar, advocate Z Kumar and all that, ठीक है। तो ऐसे व्यक्ति जिनके पास लाइसेंस होता है कोर्ट में, है ना, प्रैक्टिस करने का और वो अपने क्लाइंट को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, उनके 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 तरफ से केस लड़ सकते हैं, उसे हम advocate कहते हैं, ठीक है। अगर सेंटेंस हम यूज़ करें तो ऐसे कह सकते हैं, he is an advocate, he is a great advocate, इस तरह से बोल सकते हो, are you an advocate, ठीक है। नेक्स्ट है लॉयर और बैरिस्टर। लॉयर और बैरिस्टर किसे कहते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम समझते हैं lawyer, one who has the degree in laws. In laws actually आप कह सकते हैं कि आ, कोई ऐसा व्यक्ति जिसके पास डिग्री हो लॉ का, ठीक है, either he has done L L B और बी एल एल बी, चाहे वो एल एल बी किया हो या फिर बी एल एल बी किया हो, बट उसके पास लाइसेंस नहीं होता है कोर्ट में प्रैक्टिस करने का। सो, हम कह सकते हैं कि लॉयर जो होता है वो advocate नहीं होता है, वो कोर्ट में प्रैक्टिस नहीं कर सकता है, अपने क्लाइंट को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता है, बस उसके पास डिग्री होती है तो उसे हम लॉयर कहते हैं, ठीक है। लॉयर और बैरिस्टर ये दो टर्म है, लेकिन दोनों का मीनिंग एक ही होता है। अगर किसी ने इंग्लैंड में या फिर साउथ अफ्रीका में अगर लॉ की डिग्री लिया है तो उसे बैरिस्टर कहते हैं, ठीक है। तो advocate, lawyer and barrister clear हो गया।
अब ये जानने के बाद हमें ये तीन चीज़ जानना भी ज़रूरी है, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं सीनियर advocate किसे कहते हैं, है ना। One who has been designated by the Supreme Court और हाई कोर्ट, है ना, जिसे जिस advocate को सुप्रीम कोर्ट से या फिर हाई कोर्ट से मान्यता प्राप्त मिली होती है, है ना, उसे हम सीनियर advocate कहते हैं। बेसिकली इनके पास बहुत एक्सपीरियंस होता है, मोर देन टेन इयर्स का एक्सपीरियंस होता है उनके पास, प्रैक्टिस करने का तजुर्बा बहुत बढ़िया होता है, इसी इसीलिए उन्हें सीनियर advocate कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है advocate जनरल। ये जो होता है advocate जनरल, वो स्टेट गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करता है कोर्ट में, है ना। अगर कोई लीगल प्रैक्टिस करनी हो फेवर में स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से, तो जो advocate होता है उस advocate को कहते हैं advocate जनरल, ठीक है। इसे गवर्नर, स्टेट गवर्नर जो होते हैं वो अपॉइंट्स करते हैं, रखते हैं, उसे हम कहते हैं advocate जनरल। तो बेसिकली ये स्टेट गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट्स करता है कोर्ट में, स्टेट गवर्नमेंट के लिए आ, केस लड़ता है कोर्ट में, ठीक है। नेक्स्ट होता है अटॉर्नी जनरल। जनरल ये जो होता है वकील, जिस तरह से advocate जनरल स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से आ, केस लड़ता है कोर्ट में, उसी तरह अटॉर्नी जनरल जो होता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से कोर्ट में केस लड़ता है। हम कह सकते हैं कि an advocate who represents central government in the court is called attorney general, ठीक है। यही डिफरेंस था advocatelawyerandbarristerme. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को शेयर ज़रूर करें और एक लाइक ज़रूर करें। Thank you.